नमस्कार दोस्तों, Advanced Nursing Classes का और एक नए सेशन में आप सबका स्वागत है। जैसे जैसे कि आप लोगों को पता है, हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं the anatomy of cardiovascular system. Previous session में हम लोग ऑलरेडी डिस्कशन कर चुके हैं about the pulmonary circulation, systemic circulation, the layer of vein and arteries, okay, and blood का सॉरी हमारा CARDIOVASCULAR SYSTEM और सर्कुलेटरी सिस्टम का एसेसरी कौन-कौन सा है, हार्ट किस किस की मदद से बॉडी में ब्लड को सर्कुलेट करवाता है, ये सारा चीज़ हम ऑलरेडी डिस्कशन कर चुके हैं। आज की सेशन में हम लोग डिस्कशन करेंगे about the anatomy of heart. Okay, anatomy of heart details में हम डिस्कशन करेंगे। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है टॉपिक, इसलिए आप स्किप मत कीजिएगा, एंड तक जरूर देखना, ठीक है। तो दोस्तों पहले हम देखेंगे व्हाट इज हार्ट। तो आंसर क्या आएगा, heart is a hollow muscular organ. Okay, hollow muscular organ. अच्छा, मस्कुलर ऑर्गन का मतलब क्या है ये तो सबको समझ में आ रहा, आ ही रहा होगा, क्योंकि जो organ made up of muscles known as muscular organ, जो ऑर्गन मसल से बना हुआ होता है उसको मस्कुलर, मस्कुलर ऑर्गन बोला जाता है। ऑफ कोर्स सारे ही ऑर्गन मसल्स से बने हुए होते हैं। Okay, then what is the meaning of hollow. Hollow का मतलब क्या है, खोखला, ठीक है, जैसे कि फुटबॉल के अंदर रहता है। ओके, फुटबॉल का अंदर वाला हिस्सा कैसे होता है, खोखला होता है, ठीक है। तो heart is a hollow muscular organ, that means heart muscle से बना हुआ एक ऑर्गन है जिसका अंदर वाला हिस्सा और अंदरूनी हिस्सा जिसको बोलते हैं हम, वो क्या है, खोखला होता है। ओके, तो अगर इसकी शेप की बात करेंगे, हार्ट का शेप क्या है, cone shape. Okay, heart is a cone shaped organ. Cone means हम लोग आइसक्रीम वाले से क्या मांगते हैं, कुल्फी मांगते हैं। कुल्फी कैसे दिखता है, इसी तरीके से दिखते हैं, ठीक है। तो ये कुल्फी कौन सी शेप का होता है, कोन शेप का। That means the heart is also looks like a cone. Okay, heart भी हमारा कोन की तरह ही दिखता है। ओके, तो शेप की बात करें तो heart is cone shaped. Clear हो गया। देन अबाउट द वेट, कितना वेट होता है, तो दोस्तों ये जो हार्ट का वेट है, मेल में अप्रोक्सीमेटली ये 310 ग्राम होता है और फीमेल से 225 ग्राम। ओके, मेल में 310 ग्राम एंड फीमेल में 225 ग्राम होता है। क्लियर है, 5 से 10 ग्राम इधर उधर हो सकता है, ऊपर नीचे हो सकता है। ओके, देन देखेंगे हम अबाउट द लेंथ। मैं आप सबको ये क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि हम जब सर्कुलेशन का डिस्कशन करेंगे, सर्कुलेशन इनसाइड द हार्ट कैसे होता है, एट द टाइम आपको ये काम में आएगा। ओके, और एग्जाम में भी ये काम में ही आता है। ओके, तो लेंथ की बात करें तो it's approximately 10 centimetre long and approximately 8 centimetre wide. Okay, length की बात करें तो heart is 10 centimetre long and approximately 8 centimetre wide. Then हम देखेंगे अबाउट द थिकनेस। थिकनेस कितना होता है हार्ट का? Approximately 4 to 5 centimetre. Okay, thickness का मीनिंग क्या है? मोटाई। ओके, थिकनेस का मतलब क्या होता है? मोटाई। क्लियर हो गया? हम क्या क्या डिस्कशन किए? Heart is one type of muscular organ and it's hollow. Okay, इसके अंदरूनी हिस्सा जो होता है खोखला होता है। Okay, heart is look like a cone and the weight is 310 gram in male and 225 grams in female. Length की बात करें तो ये अप्रोक्सीमेटली 10 सेंटीमीटर लंबा है और 8 सेंटीमीटर चौड़ा है। ओके, अगर थिकनेस की बात करें तो इट्स 4 टू 5 सेंटीमीटर। ओके, देन देखेंगे हम इसका पोजीशन। ओके, ये कहाँ पे सिचुएटेड है? This is the most important part of the anatomy of heart. Okay, कि ये कहाँ पे दिखता है, कहाँ पे इसका पोजीशन है, ये सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर है इस टॉपिक का। ओके, सो दोस्तों, the heart is lies obliquely, obliquely in the thoracic cavity. Okay, कहाँ पे? Heart situated in the thoracic cavity. किस तरीके से है, इसका लाइज क्या है? ऑब्लिकली। ओके, तो ऑब्लिक का मतलब क्या होता है, कैसे हम अगर इमेजिन भी नहीं कर सकते तो मैं आपको बता दूं, अगर हम ऐसे तीन लाइन खींचते हैं, ओके, तो ये हो गया हमारा, इसको हम बोलेंगे क्या, लॉन्गिट्यूडिनल लाइन। ओके, ये हो गया हमारा लॉन्गिट्यूडिनल, जो ऐसे ही सीधा सीधा होता है, ऊपर से नीचे तक या तो नीचे से ऊपर तक, ये हो गया हमारा लॉन्गिट्यूडिनल। देन जो लाइन हमारा लेफ्ट से राइट और राइट से लेफ्ट ऐसे ही आता है, इसको हम क्या बोलते हैं, transverse line. Okay, transverse line. And जो कॉर्नर से कॉर्नर तक आता है इसको हम क्या बोलते हैं, ऑब्लिक लाइन। क्लियर है? तो हार्ट हमारा कैसे सिचुएटेड है, ऐसे ऑब्लिकली, कहाँ पे, थोरासिक कैविटी। ये थोरासिक कैविटी क्या होता है, जहाँ पे थोरैक्स प्रेजेंट होता है। ओके, थोराकिक कैविटी। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। थोरासिक कैविटी क्या होता है, जहाँ पे थोरैक्स प्रेजेंट रहता है। थोरैक्स क्या है, चेस्ट होता है। तो हम ये बोल सकते हैं क्या, thoracic cavity is also known as the chest cavity. Okay, Thoracic cavity is also known as the chest cavity. तो इसको हम सिंप्लीफाई करें तो ये क्या हो जाएगा, the heart is lies obliquely in the thoracic cavity और चेस्ट कैविटी, चेस्ट कैविटी। ओके, यहाँ पे और एक इम्पोर्टेंट चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो हमारा चेस्ट कैविटी होता है, chest cavity is the second largest hollow space in human body, second largest hollow space in human body. Okay, हमारा ह्यूमन बॉडी में सेकेंड लार्जेस्ट होलो स्पेस कौन सा है? ये चेस्ट कैविटी है। होलो स्पेस का मतलब क्या है? जैसे कि हम देखें कि heart is a hollow muscular organ, heart muscles में बना हुआ एक होलो ऑर्गन है। होलो का मीन्स क्या है? खोखला। ठीक उसी तरह चेस्ट कैविटी इज ऑल्सो खोखला। ओके, लेकिन सेकंड लार्जेस्ट। यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि फर्स्ट कौन सा है, तो वो क्या है? Abdomen. Okay, in human body abdomen is the largest hollow space. Okay, then second number में कौन सा आता है? Chest cavity. क्लियर हो गया? Chest cavity. ओके, तो सबसे खोखला हिस्सा, सबसे बड़ा खोखला हिस्सा किसका है, कौन सा है? एब्डोमेन। और सेकंड खोखला हिस्सा कौन सा है? वो है हमारा चेस्ट कैविटी। क्लियर हो गया? तो इसी चेस्ट कैविटी में हमारा जो हार्ट है वो ऑब्लिकली प्रेजेंट है। ओके, इसको और थोड़ा सिंप्लीफाई करें तो और क्या हो सकता है, हार्ट कैसे दिखता है, मैं एक रफ डायग्राम आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। ओके, कुछ इस तरीके से मैं आपको कैसे बताया था, उसका शेप कोन शेप का है। ओके, तो कोन का जैसे ऊपर वाला हिस्सा चौड़ा होता है और नीचे वाला हिस्सा थोड़ा सा पतला होता है। ओके, ठीक इसी तरीके से दिखता है हमारा हार्ट। ओके, हार्ट के ये जो ऊपर वाला चौड़े वाले हिस्से को क्या बोल सकते हैं हम, क्या बोलते हैं? बेस बोलते हैं। और नीचे वाला जो पॉइंटेड पोर्शन है उसको हम बोलते हैं आपेक्स। ओके, तो इसको सिंप्लीफाई करें, इसका पोजीशन को अगर थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करें तो ये क्या होगा, the base, the base of heart, the base of heart is located, located at the level of, at the level of second rib. Okay, हमारा जो रिब्स होते हैं, ओके, वो सेकंड वाले रिब्स के लेवल में क्या दिखता है, हार्ट का बेस सिचुएटेड होता है। एंड तो ये अपेक्स कहाँ पे सिचुएटेड है, the apex is located at the level of Fifth intercostal space. Okay, fifth intercostal space में इसको शॉर्ट में आईसीएस लिख रहा हूँ। अच्छा, तो इसका जो हार्ट का जो बेस होता है, बेस पोर्शन मैंने आपको दिखाया, ये कोन शेप का होता है। तो जैसे कि कोन का ऊपर वाला हिस्सा चौड़ा होता है, ओके, ठीक उसी तरह हार्ट का ऊपर वाला हिस्सा भी चौड़ा होता है। और ये चौड़े पोर्शन को हम क्या बोलते हैं, बेस बोलते हैं। और नीचे वाला जो, अ, पॉइंटेड पोर्शन है उसको हम क्या बोलते हैं, आपेक्स बोलते हैं। तो ये जो बेस है ये हमारा सेकेंड रिब के लेवल में आता है। ओके, एंड ये जो पॉइंटेड पोर्शन है नीचे वाला, ये कहाँ पे, ये फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस के लेवल में आता है। तो what is the meaning of intercostal space? Intercostal space हम किसको बोलते हैं? देखिए, दो रिब्स के बीच में जो गैप होता है उसको बोला जाता है इंटरकोस्टल स्पेस। ओके, तो ये अगर हमारा हो गया बॉडी का मिड लाइन, मिड लाइन में क्या सिचुएटेड है, हमारा ब्रेस्ट बोन और स्टेर्नम सिचुएटेड है। बॉडी के दोनों साइड में ये हो गया हमारा राइट साइड, ये हो गया लेफ्ट साइड। दोनों साइड में कितने रिब्स प्रेजेंट हैं, 12 numbers of ribs present each side of the body. Okay, right side में भी 12 रिब्स होते हैं और लेफ्ट साइड में भी 12 रिब्स होते हैं। अगर दो रिब्स के बीच में जो स्पेस है उसको इंटरकोस्टल स्पेस बोला जाता है। तो बारह नंबर, 12 रिब्स के अंदर कितने इंटरकोस्टल स्पेस प्रेजेंट रहेंगे, 11 number of intercostal space present रहेंगे ऑन ईच साइड। ओके, तो ये जो अपेक्स है हमारा, अपेक्स फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस के लेवल में लोकेटेड है। ओके, हार्ट का जो अपेक्स है वो फिफ्थ इंटरकोस्टल, अ, स्पेस के लेवल में लोकेटेड होता है और इसका जो बेस है वो लोकेटेड कहाँ पे, at the level of second rib. Okay, अच्छा, और थोड़ा सिंप्लीफाई करके समझेंगे तो ये क्या होता है, ये जो हार्ट होता है ये बॉडी का जो मिड लाइन है, that means from the lining of breast bone. Okay, body का जो मिड लाइन होता है, मिड लाइन से 9 सेंटीमीटर लेफ्ट की तरफ प्रेजेंट होता है। ओके, हार्ट बॉडी का मिड लाइन से 9 सेंटीमीटर खिसक के लेफ्ट में प्रेजेंट होता है। ओके, ज़्यादा अच्छा वाला बड़ा अच्छा वाला वर्ड आता नहीं है मेरे को हिंदी का, ओके, इसीलिए बोल दिया ऐसे। तो it situated 9 centimetre away from the mid line of the body. Okay, कहाँ पे, कौन से डायरेक्शन में, to, towards the left. Okay, body का मिड लाइन से 9 सेंटीमीटर लेफ्ट की तरफ ये प्रेजेंट होता है।
Base कहाँ पे प्रेजेंट होता है? At the level of second rib and the apex is located at the level of fifth intercostal space. Then what, uh, what is intercostal space? The gap between two ribs is known as intercostal space. There are 12 number of ribs on each side of the body. Okay, we can locate 12 number of ribs on right side and the another 12 number on the left side. Okay, and the gap between two ribs known as intercostal space. As there is 12 number of ribs present on each side, there are 11 number of intercostal space on each side of the body. Clear है? अच्छा, अब हम थोड़ा सा देखेंगे कि ऑर्गन, जैसे कि हम जहाँ पे रहते हैं, हमारा लेफ्ट में भी कोई आंटी अंकल भाई वगैरह रहते हैं, राइट में भी रहते हैं, आगे भी रहते हैं, पीछे भी रहते हैं, तो वो हमारा सराउंडिंग एरिया है। ओके, उन्हीं को, आ, उन्हीं लोगों के साथ हम रहते हैं, वो ही हमारा चारों तरफ प्रेजेंट है। किसी को हम अंकल बुला लेते हैं, किसी को आंटी बुला लेते हैं, किसी को बहन बुला लेते हैं, ऐसे ही होता है। तो हार्ट जहाँ पे लोकेटेड होता है उसको भी, उसके चारों तरफ भी बहुत सारे ऑर्गन्स रहते हैं। तो वो कौन-कौन सा ऑर्गन किस, अ, डायरेक्शन में, कौन सी लोकेशन में लोकेटेड होते हैं, वो भी हमको समझना जरूरी है। After that, uh, only you can understand the general circulation. Okay, heart के अंदर कैसे सर्कुलेट होता है उसके बाद ही आप लोग समझ पाएंगे। ठीक है, तो अभी हम क्या देखेंगे, organs associated, associated with heart. Okay, heart के साथ कौन-कौन से ऑर्गन प्रेजेंट रहते हैं। ओके, तो पहले हम देखेंगे superiorly. Okay, superiorly, superiorly means upper side. Okay, upper side. Hindi ठीक से लिखना नहीं आता दोस्तों, नहीं तो लिख देता मैं। ओके, I think इसी तरीके से होगा अपर। ओके, पता नहीं कोई गलत गलती हो जाए तो फिर बताना प्लीज़। ठीक है, अपर साइड में कौन-कौन सा ऑर्गन प्रेजेंट रहते हैं। ओके, कौन-कौन सा रहते हैं? द आरोटा। ठीक है, आप लोगों इसको याद रखिएगा। Aorta is the first artery of the general circulation attached with the heart. ये आप याद रखिएगा। और मैं क्या बोला अभी, ये जो आरोटा होता है, aorta is the first artery of general circulation. That means heart से हार्ट से प्योर ब्लड निकलते ही पहले कहाँ पे एंटर करेगा? ये आरोटा से, आरोटा में एंटर करेगा। आरोटा में एंटर करने के बाद ही वो ऑल ओवर बॉडी में इसका जो ब्रांचेस होते हैं उनके थ्रू ऑल ओवर बॉडी में सर्कुलेट हो पाएगा। तो ये जो आरोटा है वो हार्ट को, आ, हार्ट के साथ अटैच्ड है। जैसे ही प्योर ब्लड हार्ट से निकलेगा वो पहले कहाँ पे एंटर करेगा? आरोटा से निकलेगा। इसलिए आरोटा को बोला जाता है aorta is the The aorta is the first artery of the general circulation of human body. Okay, तो ये आरोटा कहाँ पे प्रेजेंट है? इसके ऊपर वाले हिस्से में प्रेजेंट है, सुपेरियरली, that means ऊपर वाला हिस्सा, ओके, अपर साइड आरोटा प्रेजेंट है। और क्या प्रेजेंट है? Superior vena cava, superior vena cava, okay, superior vena cava. ये सुपेरियर वेना कावा कहाँ से, अ, ब्लड लाता है? From the upper part of the body, okay, impure blood body के अपर पार्ट से इम्प्योर ब्लड लाता है राइट आर्ट्रियम तक, ओके। कौन? ये सुपेरियर वेना केवा, ओके। कहाँ पे प्रेजेंट है? ये भी हमारा, अ, upper side of the heart present है। उसके बाद और क्या लोकेटेड है? Pulmonary artery, okay, pulmonary artery present है, ओके। ये हो गया सुपेरियरली, ओके। और, और भी एक है, वो है हमारा pulmonary vein, okay, pulmonary vein आता है ना, वो लंग्स से ब्लड लेके आता है, ओके। तो पल्मोनरी वेन भी अपर साइड में भी प्रेजेंट है। क्लियर हो गया। देन देखेंगे हम inferiorly, inferior, okay, lower part, lower part of heart में कौन कौन सा, आ, ऑर्गन्स प्रेजेंट है, ओके। तो लोअर पार्ट में दोस्तों ज़्यादा कुछ प्रेजेंट है नहीं। लोअर पार्ट में क्या है? बेस तो हो गया हमारा अपर पार्ट, जो कि हमारा aorta, superior vena cava, pulmonary artery, pulmonary vein, ये सब प्रेजेंट है। लोअर पोर्शन कौन सा है? This is the apex, okay. हम इसमें सिर्फ लिख सकते हैं द अपेक्स और the lower part is situated, situated on the central tendons, on the central tendons of diaphragm, diaphragm, okay. तो ये जो हार्ट का अपेक्स है, लोअर वाला हिस्सा है, वो कहाँ पे सिचुएटेड है? सेंट्रल टेंडन्स ऑफ डायफ्रागम, हमारा डायफ्रागम के ऊपर ये आराम से रेस्ट लेता है, ओके। इसीलिए क्या बोला जाता है, आप लोगों को पता होगा, the physical changes during the pregnancy. आप लोग अगर पढ़े होंगे ओबीजी में तो आप लोगों को पता होगा, वहाँ पे एक चीज़ ज़रूर मेंशन है कि ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी हमारा हार्ट क्या होता है, थोड़ा सा अपर और लेफ्ट साइड में एलिवेट हो जाता है, पढ़े होंगे ना। तो क्यों होता है ये? क्योंकि ये अगर हार्ट हो गया, ठीक है, इसका जो अपेक्स है वो कहाँ पे है? Rest on the central tendons of diaphragm. तो डायफ्रागम ये हो गया छतरी की तरह, ओके, उसके ऊपर क्या है, इसका अपेक्स है। और वैसे भी मिड लाइन से मैं बताया आपको कि हार्ट 9 सेंटीमीटर लेफ्ट की, लेफ्ट की तरफ है।
तो ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी क्या होता है, यूटेरस का एनलार्जमेंट होता है। ओके, यूटेरस का एनलार्जमेंट होते ही वो एनलार्ज्ड यूटेरस क्या करता है, हमारा डायफ्रागम को थोड़ा सा ऊपर की तरफ ढकेलता है। ओके, जैसे ही डायफ्रागम थोड़ा सा ऊपर की तरफ हो जाता है तो हार्ट भी साइमल्टेनियसली इसके साथ ही ऊपर की तरफ थोड़ा सा शिफ्ट हो जाता है, ऊपर और लेफ्ट साइड की तरफ। क्लियर है? तो इसीलिए जब हम पढ़ेंगे, डिस्कशन करेंगे ओबीजी का, the physiological changes during the pregnancy, वहाँ पे आप लोग ये लाइन देखने को पाएंगे। आ, क्या कि during the pregnancy the heart is shifted slightly towards the upper and left side. Okay, समझ में आ गया? नेक्स्ट देखेंगे हम, ये हो गया इन्फीरियरली, नीचे की तरफ क्या होता है, ओनली अपेक्स रेस्ट लेता है। ओके, देन देखेंगे हम anteriorly. Anteriorly means front side में। ओके, हार्ट के फ्रंट में क्या क्या प्रेजेंट है, जो हमारा रिब्स प्रेजेंट है। क्या है, रिब्स प्रेजेंट है। क्यों? आप पिंजरा दिखे होंगे। ओके, पिंजरे कुछ इस तरीके से होते हैं, उसके अंदर क्या होता है, तोता होता है। ओके, तो हार्ट को अगर हम तोते की तरह समझने लगे तो रिब्स क्या हो गया, एक पिंजरे की तरह काम करेगा। ओके, तो रिब्स प्रेजेंट होते हैं। और क्या होता है, स्टेरनम प्रेजेंट होते हैं, द ब्रेस्ट बोन। ओके, और क्या होता है, the ICS, intercostal spaces. Okay, intercostal spaces are also present anteriorly to the heart. Okay, then देखेंगे हम पोस्टेरियरली, पोस्टेरियरली और पीछे की तरफ, हार्ट के पीछे क्या क्या प्रेजेंट होता है, दैट इज एसोफागस, एसोफागस प्रेजेंट रहता है। और क्या प्रेजेंट रहता है, द ट्राकिया। ओके, उसके साथ साथ the descending aorta, descending aorta present रहता है। Inferior vena cava, inferior vena cava present होता है। और क्या होता है, द थोराकिक वर्टिब्रा। ओके, इतने सारे चीज हार्ट के पीछे प्रेजेंट रहते हैं, oesophagus, trachea, descending aorta, okay, inferior vena cava और द थोराकिक वर्टिब्रा। ठीक है, समझ में आ गया? हम superiorly, inferiorly, anteriorly and posteriorly discussion कर लिए क्या क्या प्रेजेंट रहता है। देन देखेंगे about the lateral side. Okay, that means both side, left और राइट दोनों uh, छोर पे, क्या बोलते हैं उसको, ठीक है, लेफ्ट और राइट में क्या क्या प्रेजेंट रहते हैं उसको लेटरली बोलेंगे। ओके, ये अगर हार्ट हो गया तो ये जो स्पेस है इसको हम बोलेंगे लेटरल साइड। ये तो हो गया सुपीरियर, ये इन्फीरियर हो गया, ये फ्रंट वाला हो गया एंटीरियर और पोस्टीरियर हो गया पीछे वाला हिस्सा। लेकिन ये जो साइड है जिसमें मैं राउंड राउंड कर रहा हूँ, ये हो गया हमारा लेटरल साइड। ओके, क्या प्रेजेंट रहता है, लंग्स प्रेजेंट रहता है। ओके, कितने लंग्स होते हैं? दो, तीन, चार, दो, दो लंग्स प्रेजेंट रहते हैं। अगर यह हार्ट हो गया, ये हो गया हार्ट का हमारा राइट साइड, ये हो गया लेफ्ट साइड। मैंने क्या बोला था कि बॉडी का जो मिड लाइन है, मिड लाइन से लेफ्ट की तरफ नाइन सेंटीमीटर में, नाइन सेंटीमीटर लेफ्ट में प्रेजेंट है। ओके, बॉडी का मिड लाइन का नाइन सेंटीमीटर में प्रेजेंट है क्या? हार्ट। ठीक है, मिड लाइन से नाइन सेंटीमीटर लेफ्ट की तरफ हार्ट प्रेजेंट है। तो जैसे कि हार्ट की दोनों छोर पे या लेटरली क्या प्रेजेंट होता है? हमारा लंग्स प्रेजेंट होता है। तो वो लेफ्ट वाला लंग्स क्या होता है? हार्ट, हार्ट का लेफ्ट साइड को ओवरलैप करके रखता है। तो यहाँ पे आप नोट करके रख दीजिए कि the left lung is overlap, is overlap the left portion, left portion of the lung, a sorry heart. Okay, heart clear है? क्योंकि हमारा, अ, जो हार्ट होता है वो बॉडी के मिड लाइन से लेफ्ट की तरफ नाइन सेंटीमीटर में है। ओके, मिड लाइन से नाइन सेंटीमीटर लेफ्ट की तरफ है, इसीलिए जो लेफ्ट वाला लंग्स है वो हार्ट का लेफ्ट पोर्शन को ओवरलैप करके ओवरलैप करता है। ओके, तो ये था दोस्तों all about the anatomy of heart. Okay, ये एक बेसिक एनाटॉमिकल रिव्यू था। नेक्स्ट सेशन में हम लोग डिस्कशन करेंगे the layer, layer of heart and the circulation inside the, inside heart. Okay, heart का क्या-क्या लेयर होता है और सर्कुलेशन कहते, कैसे होता है हार्ट के अंदर, उसके रिगार्डिंग हम लोग नेक्स्ट क्लास में डिस्कशन करेंगे। आई थिंक इस सेशन के लिए टाइम एनफ हो गया है। ओके, आप लोगों का भी पेशेंस नहीं होगा तो इसी में कंप्ल-, फिनिश करते हैं आज का सेशन। फिर मुलाकात होगा और एक नया और इम्पोर्टेंट सेशन के साथ। Till then take care, bye bye.